नमस्कार दूरदर्शन खबराँ चाप सब्दा स्वागत मैं आज जतंदर सिंग पहला पेशने चोण मिया खबराँ अनमंत्री नरेंदर मोधी ने पार्ती रिजर्ब बैंक दे गाक केंदरेच दो प्रोग्रामा दा कीता उद काटन केंदरी सेत मंत्राला ने ती नवंबर तक देश दे हर बालगनू कोविड दा पहला टी का लगाउन दा टीचा रख्या तिनसोर पैतों कारोबार शुरू करके टाई हजार क्रोडर पैदी टार्नोबर तक पुजनवाली पदमशिरी रजनी बैक्टर महला उदमियाली बने प्रेरणा सरूत इस साल गुर्पुर्ब ते एक हजार पांचसो शिर दालू जानगे पाकिस्तान प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी ने पार्ती रिजर बैंक दे गाक केंद्रेत दो प्रोग्राम मादा आज वर्चूल मादेम राही शुबारम कीता इना विच परचून परताख योजना ते यूनिफाइड बैंकिंग लोकपाल योजना शामले इस मौके विच मंत्री नरेंदर मोदी ने केहा के यूनिफाइड लोकपाल योजना दी शुरूआत नाड एक राष्ट्र एक लोकपाल ने असल रूप ले ले आई उना केहा के लोकतांतर दी ताकत इस गल वेचे के आम लोकानिया शिकायतां दाने प्टारा किनी जल दी होवे परदान मांत्री मोदी ने केहा के शेरां दी पूझी कारी विच काट समय दे पूझी कारां दा सहयोग बेहद महत्तपूर ने उन्हा कहा कि मजबूत बैंकिंग विवस्था लई, मजबूत अर्थ चारेदा होना जरूरी है प्रदानमांद्री ने कहा कि पारत दुनिया विच डिजिटल लैंड देंड दे मामले विच काफी अग्या है मुझे खुशी है कि आर्बियाई ने भी सामान्य मानवी की सुविधा बढ़ाने के लिए सामान्य नागरिक को ध्यान में रखते हुए लगातार अनेक कदम उठाए हैं और उसमें आज एक और कदम जोड़ा है आज जिन दो योजनाओं को लॉंच किया गया है उनसे देश में निवेश के दाएरे का विस्तार होगा और केपिटल मार्केट्स को एक्सेस करना निवेशकों के लिए अधीक आसान अधीक सुरच्छित बनेगा प्रचून प्रताख योजनादा उदेश पूझी कारानों बिना किसे अडिके दे आर्बियाई नाल सरकारी खाता ओनलाइन खोलन दी इजाज़त देना है जद के यूनिफाइड बैंकिंग लोगपाल योजनादा उदेश गाकानिया शिकायतनादे हाल ले इस बंदत विवास्थानों होर बेतर बनोनाए इस योजनादा मुखविशा एक राष्टर, एक लोगपाल, एक पोर्टल, एक एमेल ते एक पताए इस तहट गाकापनिया शिकायतनादा पता लगा सकनगे या तेस दे हाल होन जा ना होन बारे फीडबैक ले सकनगे केंधरी मंत्री पिउश गोईलने के हाए के तैन नमेक हिथी कानूनानों लेके रोस मुझारे कारए हे किसाना नाल गलबात कारन लोई सरकार तै आरे नमीदली विच कल पतर कराना गलबात कर दे आउना के हा के अंदोलन कर रहे किसाना नू गलबात ली अगे आउना चाहिए या ते ए गलबात जरूरी तोर ते तथा ते हकीकत ते अधार ते होनी चाहिए दिये केंदरी सेहत मंत्राला ने ती नवंबर ता के देश दे हर बालग नू कोविड दा पहला ठीका लगाउन दा टीचा रखे आए सेहत मंत्राला दे वदीक सकतर डॉक्टर मनोहर अगनानी ने आज एक वीडियो कॉन्फरेंसिंग राहीं दस्या के इसलई देश पार वेच हर कारदास तक मुहेमनू जिला प्रिशासन आते सूब्यां दे सेहत मैक में दी मदद नाड जंगी पदर ते चलाया जावेगा उना केहा के इस दोरा ने भी देख्या जावेगा के जिनना दी डूजी डोस दी तरीक हो गई है पर उना नू टीका नहीं लगया ते उना नू वी टीका लगया जावे उना केहा के इस विच गैर सरकारी जथे बंदियां दा सहयोग भी लिया जावेगा उना दस्या के पंजाब समेत कोज सूबयां वेचे इस विड़े टीका करन दी रफ्तार 80% तो काटे अते इसनू विवदाउन दे या तनकीते जानगे डॉक्टर अगनानी ने केहा के सूबयां नू आपने हिसाब अते इलाके दी जरूरत मताबक हर कारदास तक मुहें में चलाउन दी आजादी होवेगी अजादी का अमरित महूत सवनू स्मर्पित अजादी का सफर तहट असी पारदी अजादी दे विच योगदान पौनवाले वाकवाख मनने परमनने ते गुमनाम अजादी संगरामियां दे जीवन दे पहलूँ आतों तोहानू जानू करवां दे हां इस्तो इलावा जादी दे संग गर्शनाल जुडियां हूर गती विदियां दे बारे विच विदास दे हां। 1903 नू पहला गोल में समेलन लंदन विच शिरू होया सी, 1909 विच गांधी जी दी अगवाई हेट कीतेगे ना मिलवर्तन अंदोलन दे नाल सुतंतर ता अंदोलन अपने सिखरते सी, एस दुरान पास कीतेगे पारस सरकार एक्ट 1909 विच पार्थियां दी मांग अनुसार शास सारियां शाखामा चोना दी बद हिस्सेदारी दा प्रबान नहीं कीता गया सी, अंग्रेज हकूमत दी विवस्था दे खास बरक विच वी पारतनू प्रभुता दा दर्जा देन दी मांग बद रही सी, एसली पारस सरकार एक्ट 1909 नू लागू करन दी जांचली साइमन कमि जित करन दा फैसला लिया, अजेतन समेलना दा अयोजन कीता गया, पहला गोल में समेलन 12 वंबर 1903 तो 19 जन्वरी 1931 तक अयोजित कीता गया सी, समेलन तो पहला महात्मा गांदी ने सिवल ना फर्मानी दा अंदोलन शुरू कीता सी, नतीजे दे तौरते कांग्रस ने एस समे दी मांग कीती, तेज बहादर सप्रू ने अखिल पार्ती संगदे विचार नू अग्गे वदाया, मुस्लिम लीग ने भी एस दी हमायत कीती सी, रियास्तान दी सुतंतरताली अग्गे आया पर शर्त रखी की उना दी अंदरूनी प्रभूता बनी रहनी चाहिए, पहले ग गालबाद करनली मन और दी कोशिश कीती, मार्च 1931 विच गालबाद तो बाद गांदी इर्मिन समझाते ते दस्थखत कीते गए, अते गांदी जी सिवल ना फर्मानी दे अंदोलन नो मुल्त वी करन, अते दूजे गोल में समेलेंच हिस्सा लेंडी रजा मन्थ हुए 12 नवंबर नो ही परसिद पार्ती सिख्या बैदवान अते सुतंतरता सनानी पंडित मर्दन मोहन मालवियादी बरसी भी है, जिनानो महावनावी क्या चांद है उना दा जनम 25 दसंबर 1881 नू इलाहा बादविच होया सी, उनाने कलकत्ता युनिवस्टी च पड़ाई की थी, फेर ओ एक स्कूल अध्यापक ते बादविच वकील अते एक खबार दे संपादक बने ओ हिंदू महा सबादे संस्थापक वी ने, असे योग अंदोलन्च मालविया ने एक महत्तपुरन वेक्ती वजो पुमिका निभाई, पावियोग खुशकरंदी राजनी ते खिलाफ़त अंदोलन विच कांग्रस दी पागी दारी दे विरोधी सन, मादन मोहन मालविया उन पैर फेलोने शुरू कीते, मदन मोहन मालविया ने 3 मई 1932 नो एक एलान नामा जारी कार दता, जेश पारतवच पार्ती खरीदो अंदोलन ते त्यान केंद्रित करंदी अपील कीती कैसी, मालविया 1931 दूजे गोल में समेलन चिक नुमाइंदे सन, सरोजनी नाइडू दी ग चार सो होर कांग्रस बलंट यरानल गिर्फतार कर लिया गया, 1933 विच कलकत्ता जो नानू फेर तो कांग्रस दे परदान वजों नी युक्त कीता गया, एस तरह सुतंतर ता तो पहला मालविया पार्ती राष्टी कांग्रस दे एक लौते अजे नेता सन, जिनानू चार कार विच लोहार विच अते दूज्जा, 1931 विच कान पुर्च दता सी, 1933 विच कांग्रस दे कलकत्ता इजलास विच अपने परदान गी पार्शन विच मदन मोहन मालविया ने क्या सी, मैं सारे हिंदूआ, मुसल्माना, सिक्खा, इसाइया, पार्सिया अते होर देशवासिया पेदानु बेंती करदा हां कि उस सारे फिरकु मत पेदानु पुला देन ते सारे ही वरगांदे लोकां विचाले स्यासी एकता स्थापित करन ली कामकरन सिख्याते समाज सेवादे अपने संकलपनू पूरा करन ली उननाने 1911 मेच अपनी जमी जमाई वकाल चड़ दिती जिंदगी पर सन्यास दी परंपरानु ने बौन ली उननाने समाज सेवाली जीवन समर्पित करन दी अपनी एलानी गई वचन बत्ता दा पालन की था पर जदू 144 मामलेच 177 सुतंतरता सैनानियानू फांसी दी सजा सुनाई गई तम मदन मोहन मालविया ने अपने इरादे दे बावजुद उना दा मुकदमा लड़ेया अते 156 सुतंतरता सैनानियानू बरी करवाया एक प्रतिबाशाली स्पीकर होन दे नाते उनाने मुफ्त ते लाजमी मुडली सिख्या ब्रिटिश कलोनियाच पार्ती गिर्मिटिया किर्तियाँ दी पार्ती ते पाबंदी अते रेलवे दे कौमी करन वरगे मुद्यां ते बहस विच सरगरम तौरते हिस्सा लिया ओ 1904 तो लेके पार्त नू अजादी हासल होन दे एक साल पहला, 1946 विच देहांत तक हिंदोस्तान टाइम्स दे नदेशक मंडल दे परदान रहे मदन मोहन मालविया नू सापका परदान मंत्री अटल बिहारी वाजपाई दे नाल पारत रतन नालसन मानित कीता गया सी लुद्याना दी सफल महिला कारोबारी रजनी बैक्टर नू पिछले दिनी पदम शिरी अवाड नाल नवाज़ा गया है उना क्रीब ब्याली साल पहला तिनसोर पहे विच ओवन खरीद के अपने कारतों बिसकुट अते केक बनाओन दा काम शुरू की तासी ते आज उना दा कारोबार टाई हजार क्रोडर पहे ते पुझ के एक वड़ी कंपनी विच तबदील हो चुकाई पेशाएक रिपोर्ट रजनी बेक्टर नू बीते दिनी राष्ट्रपती वलो सनत अते वपार दे खेतर वीच विलखन कारगुजारी लई पदमश्री नाल सन्मानत कीता गया रजनी बेक्टर ने अपनी मेहनत समर्पन अते जिनून नाल मुकाबले दे इस दौर वीच भी बेकरी दिना बेहतरीन वस्ता त्यार करके देश विलेशा वीच अपना नाब डाया अते आज रजनी बेक्टर मेला उदमियली प्रेणना सो तते एक बेहतरीन मिसाल बढ़ गेने पदमश्री सन्मान हांसल करन तो बाद लुजाना विच दूर दशनाल गालबात कर दिया रजनी बेक्टर ने केहा कि सार्या नू टीचा तै करके अग्गे बदना चाहिदाए अते सफलता जरूर मिल दिये उना दस्या की उना दे उतपाद सिर्फ देश विची नहीं सो गो विदेशा मिच भी काफी प्रचलत ने रजनी बेक्टर दस्या ने की उना क्वालिटी नाल कद्या समझाता नहीं की था 1978 में मैंने स्टार्ट किया था और आज तो 2021 हो गया तो बहुत साल हो गए हैं ज़्यदा जब भढ़ाओं की तरफ हमें आई हो 90 से बाद में बहुत ज़्यदा उपर को गए हैं आस्ता करते करते, बहुत उपर जाते रहे हैं यही सफ़र前 जो बहुत अच्छा रहा तक्रीफों के साथ भी रहा अच्छाई की तरह बी रहा अच्छा भी रहा तब यह आगी को गए है मोदी जीने मेरे को कहा, आपने मेरे को कहाना निख लाया तो मैंने का खाने के लिए तो ध्यान आना पड़ेगा ना यहां तो नहीं खाना आना खिला सकती है आपको तो बिजनस के बारे में भी बात की उन्होंने सारी बहुत अच्छी तरह से जो उनका मैं उनका चेहरा और उनका बेरे आखों के सामने मुझूध है और आप मैं उनके लिए बहुत श्युक्र घजार हों कि उन्होंने ऐसा हमारे बारे में सुझे मैं हरे एक मुपन को यही संदेश देना चाहूंगी कि घर पर मत बैठिये घर पर मत बैठिये पर अपने बच्चों को जरूर ध्यान रुखिये बच्चों को मैंने भी कभी जिन्दगी में निगलेक्ट ने किया मैंने बच्चों के सामने काम भी ने किया केंदर सकार ने के है कि इस साल गुरपर उबते एक हजार पांचसो शर दालू पाकिस्तान जानगे विदेश मंत्राला दे बुलारे अनन्दम बागची ने आस पर इटाईए के शर दालू आदे इस जथे दे अटारी वागा बॉर्डर जरीए सफर नू पाकिस्तान असान बनाएगा उना गया कि पारता दे पाकिस्तान बिचाले 1974 तो तार्मिक थामा दी यात्रा लई होई दूबले समझाते तहे ते यात्रा करवाई जारीए शर दालू आदे इस जथे दा स्तारा तो चबी नवंबर दा कि पाकिस्तान दे गुर्द्वरा दरबार साहब गुर्द्वरा करतारपूर साहब गुर्द्वरा पंजा साहब गुर्द्वरा डिरा साहब गुर्द्वरा निकाना साहब बते गुर्द्वरा सच्चा सौदा जानदा प्रोग्रामे करतार पुर्दारा पाकिस्तान दे नरोवाल जिले विच रावी नदी दे कंडे ते स्थेते ए सिखान दे पहले गुरू शीर गुरू नानक देव जीदा आखरी अराम अस्थाले उना अपने जीवन दे आखरी 18 साल करतार पुर विच बताए सन इस दिनारी साथ खवरां दे बलतन समापतन दाए इजाज़त देव नमस्कार